Hey guys, hi, this Abhishek, Master Teacher of at Vedantu. कैसे चल रही बच्चों जिंदगी? आई होप आप लोग एकदम मजेदार हो, सही हो। थोड़ा सा टेंस्ड होंगे शायद आप लोग, क्योंकि बोर्ड एग्जामिनेशन का वक्त आ रहा है, उससे ज़्यादा प्री बोर्ड एग्जामिनेशन होने वाले हैं और शायद से थोड़ा सा स्कूल्स में थो, थोड़ा सा खौफनाक माहौल होगा कि अगर प्री बोर्ड में नहीं आएंगे मार्क्स तो फिर बोर्ड में नहीं लिखने देंगे हम, बोर्ड अटेम्प्ट करने नहीं देंगे हम, साइंस नहीं मिलेगा आपको, ये नहीं मिलेगा आपको। You know all those might be a critical problem right now. हो सकता है कि आप 11th ग्रेड में हो, 11th ग्रेड वालों के पास अभी सबसे ज्यादा सबसे इंपॉर्टेंट चीज है बैकलॉग्स। बैकलॉग्स क्लियर नहीं हो पा रहे होंगे। टेंथ में जो बच्चा भी यहाँ पे बैठा हुआ है, या तो वो भाई वो प्री बोर्ड से लेकर डरा हुआ है कि मुझे साइंस मिल पाएगा नहीं मिल पाएगा, या तो वो ऑलरेडी सोच रहा है कि मिड टर्म्स के मार्क्स का जो आया है उसका क्या करें, है ना, बोर्ड एग्जामिनेशन कुछ हो पाएगा नहीं हो पाएगा उसका क्या करें। तो आज का जो session है इसी के सराउंड में एक जो चीज है जिससे हम सब you know जूझते हैं, that's nothing else but the concept of how much amount of things we can remember. यार सर इतने बड़े बड़े आंसर्स हम याद कैसे रखें, एक बहुत क्रिटिकल प्रॉब्लम हो जाता है कि नहीं। तो आज मैं आप लोगों के लिए इसका जवाब लेकर आया हूं। मैं आज आपको बताने वाला हूं तीन वो रीजंस जिसके वजह से आप भूलते हो और तीन वो तरीके जिसके थ्रू आप अच्छी तरीके से बड़े से बड़ा आंसर याद रख सकते हो। जैसा कि हमें पता है कि भाई टेंथ ग्रेड का इस साल का एग्जामिनेशन जो है वो होने वाला है, सब्जेक्टिव होने वाला है। आपके पांच सेक्शंस हैं आपके सैंपल पेपर के हिसाब से, section A, B, C, D और ई, जिसमें सेक्शन ए जो है वो आपका है <clears throat> सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव और बाकी सारे सेक्शन सब्जेक्टिव हैं। अब जो भी हो, सेक्शन ए ऑब्जेक्टिव हो, फिर भी आपको बहुत सारी चीजें याद रखनी पड़ेंगी क्योंकि 20 सवाल आने वाले हैं उस पर्टिकुलर सेक्शन में। अब 11th ग्रेड की बात करें तो 10 से 11 में जो बच्चा जाता है उसका सिलेबस ऐसे डबल हो जाता है, चीजें को याद रखने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। और ट्वेल्थ का क्या कहना, तो चाहे आप नाइन्थ ग्रेड से ट्वेल्थ ग्रेड के बीच में कोई भी ग्रेड में हो, ये session आपके लिए है to understand and to take it in you कि भाई तरीका है चीजों को अच्छी तरीके से याद रखने का। क्योंकि यार देखो, मानो या ना मानो, the examinations or the test papers at this point of uh, time in our country, in our education system, is how well you remember things. It's not how well you know things, it's how well you remember things, है ना। जितने अच्छे तरीके से आपको चीजें याद है उतनी अच्छे तरीके से आप चीजें लिख पाओगे, उतने अच्छे आपको मार्क्स मिल पाएंगे। ये है सिनेरियो अब इस माहौल में। तो उस चीज को फोड़ने के लिए मैं आज आया हूं इस session को लेकर, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। ये session थोड़ा लंबा जाएगा तो भाई सॉरी, हो सकता है ये मैंने, मैं इंटेंट कर रहा हूं कि इसको मैं 5-10 मिनट में खत्म कर दूं, लेकिन उससे ज्यादा जाता है तो सॉरी, बट क्योंकि मेरे को बोलना आपको बहुत सारी चीजें हैं। And of course from the past many years of experience, जितना मैंने टॉपर्स से इस साल बात किया, आपको पता होगा मैंने बहुत सारे टॉपर्स के वीडियोस आपके सामने रखे थे इस साल, हम सारे टीचर्स ने रखे थे, तो उनसे जब हम बातें की तो समझ में आया कि यार ये सारी चीजें हैं जो हमेशा कहते हैं आप लोगों को और शायद आप लोगों को सुन लेनी चाहिए, तो मैं बता देता हूं आपको, ठीक है। जो भी टॉपर्स ने कहा है जो हमारे हिसाब से वो बहुत मेल खा रहे थे, और क्योंकि भाई टॉपर बने हैं हमारी बात सुनकर ना, इसलिए मैं कह रहा हूं, ठीक है। So what are those three things? सबसे पहले हम समझते हैं कि भाई हम भूलते क्यों हैं। तो आ, एक काफी अच्छे इंसान थे, एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने एक बहुत अच्छा कर्व बनाया था। शायद बहुत बच्चों को पता नहीं होगा, but this curve is actually called as the the forgetting curve, यानी कि वो कर्व जो बना है आपके भूलने के पैटर्न को लेकर। वो शायद आपके सामने आ भी रहा होगा अभी, वो ग्राफ जो है आपके सामने दिख रहा होगा। तो इसके हिसाब से इस हमारे अमेजिंग से इस साइंटिस्ट ने बोला, यार हम जो ह्यूमन बींग्स है ना बहुत बड़े बुड़बक हैं। हमें जो है जो चीज, मान लो अभी हमने कोई चीज पढ़ी है, हमने कोई चीज सीखी है, उसके 20 मिनट के बाद हमने जो भी चीज सीखी है उसका हम 42% भूल जाएंगे इमीडिएटली 20 मिनट के बाद। यानी कि ये जो session आप देख रहे हो, इस session में जो भी चीजें मैं बोल रहा हूं ना, ये 42% इसमें जो चीजें मैंने बोली हैं वो आप भूल जाओगे विद इन 20 मिनट्स। हमारा दिमाग ऐसे ही काम करता है, यानी कि 20 मिनट के बाद सिर्फ और सिर्फ 58% चीजें आपको याद रहेंगी इस पूरे session में से। शायद आप इस session को इंटरेस्टिंगली देख रहे हो, शायद आप इस session को इंटरेस्टिंगली ना देख रहे हो, उनके बारे में सोचो जो ना देख रहे हैं, भाई सुनी ही हमने 50% चीजें हैं, उसमें से अगर 42% निकल गया तो बच्ची तो भाई 25% के आसपास आपको चीजें याद रहेंगी 20 मिनट के बाद। और अगर एक घंटे के बाद देखें तो आपको सिर्फ 44% चीजें याद रहती हैं, और पूरे एक दिन के बाद देखें तो आपको तो भाई कुछ भी याद नहीं रहता बेसिकली। और ये सिर्फ आपकी बात नहीं है, ये आपकी मेरी सबकी बात है। हम इंसान ऐसे ही, हमारा मेमोरी कर्व ऐसे ही काम करता है। तो जब भी आप कोई चीज भूल जाते हो, अपने आप को सर पे मारकर मत बोलना कि मैं क्यों भूल जाता हूं चीजें, भाई ये नॉर्मल है, हम बने ही ऐसे। कुछ ऐसे लोग यहां वहां निकल जाते हैं जिनकी मेमोरी पावर अच्छी होती है, थोड़ा वो निकल जाते हैं, बट सबके साथ ऐसा नहीं होता, मैं भी ऐसा नहीं हूं, ठीक है। तो it's extremely important for you to accept it कि भाई एक्सेप्ट कर लो कि तुम भूलने वाले हो। अगर तुम्हें इतना कॉन्फिडेंस कि भाई तुम याद रखोगे हो जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है कॉन्फिडेंस तो एक्सेप्ट करो अभी कि तुम भूलने वाले हो, ठीक है। तो मैंने एक्सेप्ट कर लिया कि मैं भूलने वाला हूं, तो मैं क्या कर सकता हूं कि मुझे चीजें याद रहें। ऑफ कोर्स ये बात है, ये जो ग्राफ अभी हम देख रहे हैं इसको रिवाइव कर सकते हैं, है ना। कैसे रिवाइव करें भाई, एक बार रिवाइज कर लो चीजों को। अब रिवाइज करने का भी एक बहुत इंटरेस्टिंग पैटर्न है। यह है मेरा आज का पहला टिप, यह है पहला तरीका, और वो रिवीजन पैटर्न आपके सामने है।
इसमें अगर आप देखोगे आपको दिखेगा कि भाई पहली बार किसी चीज को पढ़ लेने के बाद उसके इमीडिएटली 20 मिनट के बाद आप रिपीट करो, रिवाइज करो एक बार, उसके एग्जैक्टली एक घंटे के बाद आप रिवाइज करो, उसके एग्जैक्टली एक दिन के बाद आप एक और बार रिवाइज करो, फिर आपको पूरी चीजें याद रहेंगी। ऑफ कोर्स सी बात है भाई, ऑफ कोर्स सी बात है, आपके पास इतना वक्त है ही नहीं, है ना, आपके पास इतना वक्त है ही नहीं। तो मैंने जब टॉपर से बात किया था, मैंने उनसे पूछा था कि सबसे वो कौन सी चीजें जो आप कहोगे अपने जूनियर्स को, अपने टेंथ ग्रेड वालों को, अपने इलेवेंथ ग्रेड वालों को, ट्वेल्थ ग्रेड वालों को कि भाई ये बिल्कुल मत करना। और उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट सी पॉइंट बताई थी और वो था एक्यूमुलेशन। अब एक्यूमुलेशन का मतलब क्या होता है? हम जो चीज पढ़ते हैं उसको एक बार पढ़ के हम छोड़ देते हैं, ये सोच करके याद रहेगा, है ना, और उसको रिवाइज नहीं करते हैं। अब ऑफकोर्स ये बात है कि आप इतने जल्दी तो रिवाइज नहीं कर सकते हो, आपको वक्त चाहिए। और तो उन्होंने बस इतना बताया कि भाई वीक में एक बार कम से कम जो चीज आपने उस हफ्ते पढ़ी है उसको रिवाइज कर लेना। तो इट्स एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट कि आप एक्यूमुलेट होने ना दो, क्योंकि एक्यूमुलेट होने लगोगे कितनी चीज याद रखोगे भाई, कितनी चीज याद रखोगे। टेंथ और नाइन्थ में तो फिर भी चलता है, सिलेबस थोड़ा सा कम है, इलेवेंथ में क्या करोगे? तभी जाके झटका लगता है ना, अरे भाई इतना सिलेबस था क्या। अपने आप को अभी से प्रिपेयर करो कि मुझे रिवाइज कैसे करना है चीजें। हफ्ते में कम से कम एक बार रिवीजन करना बहुत जरूरी है, इतना तो पॉसिबल है। मैं आपको नहीं बोल रहा हूं कि भाई इस चार्ट को देखकर ऐसे ही करना आपको रिवाइज, नहीं बोल रहा हूं मैं, मेरे को पता है पॉसिबल नहीं है यार, मैं भी तो स्टूडेंट था कभी, है ना। But make sure that you are revising, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अब सर चीजों को याद करने का तरीका सिर्फ रिवीजन होता है? एक्चुअली नहीं है। एक और इंटरेस्टिंग और बहुत अच्छे ग्रुप ने एक सर्वे किया था और उस सर्वे और स्टडी से, उस रिसर्च से समझ में आया, एक होता है एक लर्निंग पिरामिड। वो पिरामिड मैं आपको दिखाता हूं। इसमें आप देखोगे सबसे ऊपर होता है लेक्चर, फिर होता है आपका रीडिंग, फिर होगा मेरे ख्याल से ऑडियो विजुअल जो आप देखते हो, जैसे अभी देखकर पढ़ रहे हो चीजें, देखकर सीख रहे हो चीजें, फिर होता है डेमोन्स्ट्रेशन, फिर होता है प्रैक्टिस। ये सारी चीजें हमें पता ही है। हमें पता है कि अगर हम प्रैक्टिस करें तो चीजें अच्छे से याद रहेंगी, हमें पता है कि हम बार-बार पढ़ेंगे तो चीजें अच्छे से याद रहेंगी, हमें पता है कि अगर जैसे हम सुन रहे हैं वैसे देखकर पढ़ेंगे तो ज्यादा बेटर से याद रहेगा, हमें पता है कि थ्री डी एनिमेशन से चीजों को देखें तो ज्यादा अच्छे से याद रहेगा, है ना। पता है हमें इस बारे में, कुछ करते हैं हम नहीं करते हैं, लेकिन इनमें सब में से सबसे इफेक्टिव तरीका आपको दिख रहा होगा सबसे बॉटम में कि भाई टीचिंग अदर्स 90% के ऊपर है चीजों को सीखने में। बात समझ पा रहे हो आप? यानी कि अगर मैं किसी को सिखाऊं या पढ़ाऊं तो मुझे 90% ज्यादा एडवांटेज है बाकी लोगों से कि मैं चीजें याद रख पाऊंगा।
90% ज्यादा फायदा है मेरा जब मैं लोगों को पढ़ाता हूं, रादर देन मैं sitting and listening to the lecture जो सिर्फ पांच परसेंटेज पे होगा, 90% मेरे पास है जब मैं लोगों को पढ़ाता हूं। And trust me when I say this, ये एक तरीका है चीजों को अच्छी तरह से याद रखने का, क्योंकि जिस दिन आपने किसी को पढ़ा दिया वो आप कैसे भूलोगे। अब हम टीचर्स को देख लो, एग्जाम्पल ले लो, हम टीचर्स, आप बाकी को भी छोड़ दो, मुझे देख लो, ठीक है। मैंने एनसीईआरटी का जो टेक्स्ट बुक है वो पिछली बार 2017 में खोला था, जब मैंने टीचिंग स्टार्ट की थी, मतलब वेदांतु में ऑनलाइन। 2017 में मैंने वो एनसीईआरटी का टेक्स्ट बुक खोला था, क्योंकि एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक उसके बाद अपडेट नहीं हुई है, मुझे उसे खोलने का कोई रीजन नहीं मिला है, क्योंकि मैंने 2017 में एक साल पूरे बच्चों को पढ़ा दिया। उसके बाद मैंने टेक्स्ट बुक खोल के तो मुझे पता है कि सिलेबस क्या है। उसके बाद से सिर्फ मैंने ये कोशिश की कि मैं कैसे हर साल उन टॉपिक्स को डिफरेंट डिफरेंट इंटरेस्टिंग तरीकों से आपको पढ़ा सकूं। उसके अलावा क्या देखो, मुझे पता है कि कौन से सवाल है, कौन सा सवाल एक्सरसाइज से, कौन से सवाल एनसीईआरटी से, कौन सा सवाल एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से, ये सवाल मुझे पता है। इतने सवाल मैंने करा दिए, मैंने हजारों बार हजार सवालों को करवा दिया होगा लाखों बच्चों को, तो मुझे करने की जरूरत नहीं पड़ती, बिकॉज आई टॉट यू. तो जब मैंने सिखाया आपको तो भाई मुझे याद रह गया। This is that way guys. तो जब भी आप कुछ सीखते हो ना, किसी को पकड़कर बैठाओ, बोल के नहीं मैं सिखाऊंगा, सीखो अभी। हम जब सब किसी चीज कंफ्यूज हो जाते हैं, टॉपर्स के पास जाते हैं ना, तो भाई बता दो क्या है, भाई बता दो, वो जब बताता है उसका कॉन्सेप्ट और स्ट्रांग हो जाता है। बहुत सारे टॉपर्स ऐसे होंगे जो बताते नहीं है, but you get the idea, है ना। <laughs> This is the second way guys, teach others. अब ऑफकोर्स ही बात है, आपके दिमाग में ये डाउट जरूर होगा कि सर ठीक है हम पढ़ा देंगे, हम रिवाइज कर लेंगे, लेकिन जब हम पहली बार पढ़ने के लिए बैठते हैं ना सर, हो नहीं पाता सर, नहीं हो पाता, हम पढ़ नहीं पाते, हम डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, ये हो जाता है, वो हो जाता है, बहुत कुछ हो जाता है सर, पता नहीं कैसे करें। इसके लिए मैं आपको बताता हूं तरीका क्या है। ये प्रॉब्लम है ना, तो मेरी बात ध्यान से सुनना, उसके बाद इस वीडियो को एंड कर देना, ठीक है। अब इसको आप ध्यान से सुनो। अगर आपको पता हो, मैं दो एग्जाम्पल देता हूं, पहला वाला थोड़ा सा मजेदार है, सुनने में अच्छा लगा, दूसरा वाला कॉमन है। पहला ना, पता है आपको ये लोग पागल जो हो जाते हैं, जिनके लोगों को स्ट्रेस होता है, ये जो सीरियल किलर, सीरियल मर्डरर्स होते हैं ना, इन लोगों को जब साइकेट्रिस्ट देखते हैं, जब देखते हैं तो वो उनसे ये नहीं पूछते कि तुमने क्यों मारा लोगों को, वो लोग उनसे उनका पास्ट जानते हैं, पूछते कि तुम बचपन में कैसे थे बताओ, क्योंकि बचपन में उन्होंने शायद ऐसा ही कुछ ट्रॉमा फेस किया होगा, या तो उनकी बहुत सारी मुश्किलें होंगी जिसके थ्रू ये ट्रिगर हुई है।
And most of the cases serial killers ऐसे ही निकलते हैं जब खुद उनके साथ ऐसा कुछ हुआ हो। और क्यों मारा इन्होंने, फिर उसका जवाब वहीं पे आ जाता है। अब हमारा तरीका देखो, दूसरी, दूसरा एग्जाम्पल कि भाई हमें भूख तभी लगेगी ना जब हमने कुछ खाया ना हो। दोपहर को चले गए लंच खाने, लेकिन सुबह से लंच तक हम खा ही रहे थे, खा ही रहे थे, खा ही रहे थे, तो लंच को भूख क्यों लगेगी, फिर नहीं खाएँगे हम, है कि नहीं? वैसे हमारा दिमाग काम करता है। आपके दिमाग को आपने सुबह से लेकर या तो हफ्ते भर सुबह से लेकर आपने कुछ ना कुछ ऊटपटांग चीजें देखने को दी, सीखने को दी, पढ़ने को दी, सुनने को दी। यूट्यूब देख लिया, गेम खेल लिया, चिट चैट कर दिया, फेसबुक पे चले गए, इंस्टाग्राम पे चले गए, बहुत सारी चीज कर ली। और फिर जब पढ़ने का वक्त आया तो आपने ठीक है सबको साइड में रखा, टेबल पर अच्छे से सजा दिया, बैठ गए ऐसे, ठीक है, और लैपटॉप खोला या तो नोटबुक खोला, और अपने दिमाग को आप एक्सपेक्ट करते हो कि अचानक से आपका जो दिमाग है सारी चीजों को छोड़कर सटाक से लग जाएगा आपके पेपर में, बुक में लग जाएगा। ऐसे क्यों लगेगा वो? आपने अपने दिमाग को ट्रेन ही नहीं किया। वैसे आपने अपने दिमाग को बोला ही नहीं था कि भाई करेंगे हम, ये पढ़ेंगे हम। आपका दिमाग तो शौक में था ना। और आपने ये सो-, देखा भी होगा कि जब अचानक से पढ़ने बैठते हो, पहले पांच दस मिनट तक तो समझ नहीं आता कि आप पढ़ भी रहे हो, लेकिन दिमाग में कुछ जा नहीं रहा। और वहीं पे आधे लोग उठ जाते हैं, अरे यार हो नहीं रहा आज, कल करते हैं। करते हो ना ऐसे? कुछ लोग तो फिर पढ़ते हैं, दोबारा पढ़ते हैं, दोबारा पढ़ते हैं, फिर बोलते हैं समझते हैं ना, समझ कर पढ़ते हैं, फिर दोबारा पढ़ते हैं, फिर आप धीरे धीरे कुछ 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 सुनने में आता है, समझ में आता है। That's exactly what I'm trying to tell you guys. जो मैंने वो किलर वाला एग्जाम्पल दिया था, भूख वाला एग्जाम्पल दिया था ना, वो इससे रिलेटेड है। It's not about what you do during your study hours, it's also about what you do outside those study hours as well. इसको लिख कर रखो। जिम में जाके वर्कआउट करने से सिर्फ लोग पतले नहीं होते, जिम के बाहर लोग पतले होते हैं जब वो डाइट करते हैं, ठीक से सोते हैं, बहुत सारा पानी पीते हैं, तब लोग पतले होते हैं। बात समझ में आई? तो इसलिए आपको अपना रूटीन ही ऐसे बनाना पड़ेगा कि आपके पढ़ाई में वो सपोर्ट करे।
अगेन टॉपर से जब बात हुई उन्होंने कहा था कि वो सिर्फ पढ़ते नहीं रहते थे, उन्होंने अपना रूटीन ऐसे बना लिया था कि उनको आदत हो गई थी कि भाई सुबह जब उठेंगे तो ये करेंगे, वो करेंगे, खेलने जाएंगे, कूदेंगे, योगा करेंगे, मेडिटेट करेंगे, थोड़ा सा हम स्पोर्ट्स खेल लेंगे, एक पर्टिकुलर टाइम में सिर्फ फोन देखेंगे और बाकी टाइम में पढ़ाई करेंगे। तो जब रूटीन ऐसा बन जाता है प्रॉपरली तो फिर आपका दिमाग ट्रेन रहता है कि भाई मैं 2 से 4 तो मेरा दिमाग मुझे ऐसे रखना है कि मैं पढ़ूंगा। आपका दिमाग ऑटोमेटिक ट्रेन हो जाता है। आपने सुना होगा 21 दिन तक आप जो चीज करते हो वो हैबिट बन जाती है। अभी आपके पास 4-5 महीने और हैं बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए, आपके फाइनल एग्जामिनेशंस के लिए, जाओ फोड़ो। और ये था मेरा आज का आखिरी टिप बच्चों। I really believe all of you guys enjoyed this. अगर आप में से कोई हो जिसने समरी बनाना आता हो तो भाई समरी बना देना, मैंने इस वीडियो में क्या बताया था, और हो सके तो टाइम स्टैम्प्स अपने आप डाल देना यार, आप लोग अच्छा करते हो इसे, मेरे से बेटर कर लोगे तो इन टाइम स्टैम्प के साथ डाल देना आप कमेंट्स में, ताकि बाकी बच्चों का थोड़ा सा और वक्त बच जाए, है कि नहीं? I really hope all of you, all of you guys understood my these three important points, क्योंकि मैंने बहुत दिल से बनाया है इन्हें, एंड यू नो बहुत एक्सपीरियंस के साथ मैंने सोच कर इसे बनाया था। बच्चों के साथ जो एक्सपीरियंस थे, टीचर्स का जो एक्सपीरियंस है, जितने एक्सपीरियंस पढ़ाने का है, आप लोग से मिलने जुलने का जो यू नो एक्सपीरियंस मिला मिला है, उसके साथ मैंने इस चीज़ों को बनाया। तो make sure to share this video to as many students as you want and help them as much as you can, क्योंकि भाई जैसा मैंने कहा, जब कोई किसी और को पढ़ाएगा तभी तो सीखेगा। तो शेयर करना जरूर, सब्सक्राइब करना और मुझे बताना कि इनमें से वो कौन सा टिप था जो आपको सबसे सही लगा कमेंट्स में। मिलते हैं नेक्स्ट session में। Until then, this is Abhishek signing off. Enjoy your life, stay home, stay safe and stay strong. Peace.